Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में सबसे बड़ी खुशी की बात मैं आपको ये बताने वाला हूं कि जो MCC का थर्ड राउंड होगा उसमें 10 न्यू medical college ऐड होंगे। ये MCC ने नोटिस दे दिया है, ये आप नोटिस देख रहे हैं। इस नोटिस में ये क्लियरली लिखा है कि ये जो 10 न्यू medical college हैं ये MCC के थर्ड राउंड में ऐड होंगे, तो Cutoff डाउन जाएगी। कितनी Cutoff डाउन जाएगी मैं आपको Category wise expected Cutoff बताऊंगा कि क्या Cutoff रह सकती है थर्ड राउंड और स्टे राउंड की, और कितनी डाउन ये Cutoff जा सकती है यहाँ पर। तो इसमें सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि, अ, कितने कौन-कौन से कॉलेज इसमें ऐड हुए हैं। तो इसमें महाराष्ट्र के 8 न्यू medical college ऐड हुए हैं और एक यूपी का है और एक medical college उत्तराखंड का है। तो टोटल 10 medical college हैं। इन 10 medical Colleges में, अ, प्र-, अ, हर एक medical college में 15 सीट्स हैं all india quota के लिए, यानी कि टोटल 100 सीट्स इन medical Colleges में हैं, जिसमें 15% all india quota के तहत ये 15 सीटें all india quota के थर्ड राउंड में ऐड होंगी। ये टोटल 150 सीट्स ऐड हो रही हैं। तो 150 सीट्स ऐड होने से कम से कम 400 से 500 रैंक डाउन जाएगी ऑल इंडिया की Cutoff अभी थर्ड राउंड में और stray vacancy round में। अभी हम आप देख लेते हैं कि Category wise expected Cutoff क्या रह सकती है। तो मैं आपको यहां पर थर्ड राउंड का भी एक्सपेक्टेड Cutoff बताने वाला हूं और stray vacancy round का भी Cutoff हम देख लेते हैं। तो यूआर Category की हम बात करें तो 24,000 एक्सपेक्टेड Cutoff रह सकती है थर्ड राउंड की यूआर Category की, जिसका स्कोर होगा 653। और स्टे राउंड में ये 25,000 तक जा सकती है, स्कोर रहेगा 652। ओबीसी Category की बात करें तो ओबीसी Category में फर्स्ट और second राउंड में तो ओबीसी और यूआर में डिफरेंस रहता है, लेकिन थर्ड और स्टे राउंड में इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं रहता है, सिर्फ 100 रैंक का या 50 रैंक का ही डिफरेंस रहता है। तो ओबीसी Category की बात करें तो 24,100 रैंक जा सकती है थर्ड राउंड में और 652 मार्क्स जा सकते हैं इसको। stray vacancy round में 200 फालतू जा सकती है, यानी कि 25,200 तक ये Cutoff जा सकती है। ये 651 स्कोर तक मिल सकती है, ये कॉलेज लास्ट कॉलेज मिल सकती है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस थर्ड राउंड में 27,500 जा सकती है और स्कोर हो सकता है उसका 649। और स्टे की बात करें तो 28,000 तक जा सकती है, क्योंकि ईडब्ल्यूएस Category में थर्ड राउंड में और stray vacancy round में ज्यादा फर्क नहीं रहता, क्योंकि स्टूडेंट थर्ड राउंड में ही seat ऑक्यूपाई कर लेते हैं, इसलिए ईडब्ल्यूएस की सीटें stray vacancy round में कम आती हैं, इसलिए ये 28,000 तक Cutoff जा सकती है 648 मार्क्स तक। एससी Category थर्ड राउंड की 1,37,000 Cutoff जा सकती है 550 मार्क्स पर, और stray vacancy round में 1,45,000 जा सकती है।
और ये स्कोर रह सकता है इसका 544। एसटी Category 1,82,000 तक जा सकती है। थर्ड राउंड में 516 स्कोर रह सकता है और stray vacancy round में 1,95,000 पे जा सकती है, स्कोर 507 मार्क्स रह सकता है। तो ये एक्सपेक्टेड Cutoff है। ये हमने जो प्रीवियस ईयर के डाटा से और फिर जिस प्रकार से सीटें बढ़ती हैं उसी प्रकार से ये कैलकुलेशन किया है और ये एक्सपेक्टेड Cutoff है। बाकी थर्ड राउंड का अभी चॉइस स्टार्ट होने वाला है, ये 5 अक्टूबर को स्टार्ट हो जाएगा। कैसे आपने चॉइसें फिल करनी है, किस प्रकार से आपने किन किन बातों का ध्यान रखना है, इसका मैं आपको सेपरेट वीडियो बना के बता दूंगा। तो ये जानकारी थी एक्सपेक्टेड Cutoff के बारे में कि क्या Cutoff रह सकती है इतनी सारी seat आने के बाद में, यानी कि वन थर्टी, अ, 150 सीट्स आ रही हैं तो 150 सीट्स ऑल इंडिया के लिए एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है, जिससे 400 से 500 रैंक डाउन जाने की पॉसिबिलिटी है जो नॉर्मल रैंक से, यानी कि पहले जिस रैंक पर जानी थी उससे 400 से 500 रैंक डाउन जाएगी अभी। तो ये एक्सपेक्टेड Cutoff मैंने आपको बता दी है। बाकी अपडेट के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।